Hello everyone, welcome to study IAS YouTube channel. दोस्तों आज यहाँ पे हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है मौर्य साम्राज्य। तो मौर्य साम्राज्य जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ से रिलेटेड एक जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न जो हमारा उठता है वह यह उठता है कि जो अशोक का धम्म है, ठीक है, जो अशोक का धम्म जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा, बट यहाँ पे मैं इसके बारे में आपको थोड़ा बहुत बताया दे देता हूँ कि जो मेंस में जो भी प्रश्न आते हैं, ऐसे मैं अगर जो बात करूँ तो एक बार ये जो है यूपीएससी में भी आया था, बट इसके पहले जो है दो चार बार जो स्टेट पीसीएस की परीक्षाएं होती हैं उनमें आ चुका है। तो अशोक का धम्म क्या है, इसकी क्या विशेषताएं थी, इसने क्यों लागू किया, तो ऐसे प्रश्न जो हैं वो ज़्यादातर पूछे जाते हैं। तो इसलिए आपसे जो मौर्य साम्राज्य है वह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैंने आपको और जो भी चैप्टर्स पढ़ाए हैं तो वह भी इंपॉर्टेंट है, और अगर जो आपने उन चैप्टर्स को नहीं देखा है तो प्लीज़ जा करके प्लेलिस्ट हम लोगों ने आपके लिए बना दी है, तो आप जा करके देख सकते हो। तो मेरा नाम है Aditya Kumar Mishra और मैं आपको इस चैनल पे पढ़ा रहा हूँ एनिसेंट हिस्ट्री। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जिसका नाम है मौर्य साम्राज्य, MAURYA EMPIRE। देखिए अगर जो इससे पहले हम डिस्कस करें तो अगर जो आप Unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन लेना चाह रहे हो तो हमारा एक कोड है STUDYIAS, तो STUDYIAS कोड को आप यूज करोगे तो आपको मिलेगा Extra Discount. जी हाँ दोस्तों, अगर जो आप STUDYIAS के कोड को यूज करोगे तो आपको मिलने वाला है Extra Discount. और अगर जो आपको इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे जो है Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, आप हमें INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हो, आप हमारे पेज को लाइक कर सकते हो, आप हमें हमारी जो टीम है उसको मेल भी कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ तक सारी चीजें एकदम क्लियर है। चलो तो अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे मौर्य राजवंश की। ठीक है, देखो होता क्या है कि जब हम लोगों ने जो महाजनपद पढ़े, ठीक है, जो हम लोगों ने मगध का काल पढ़ा, तो महाजनपद जो था उसमें से एक महाजनपद हमारा मगध भी था। मैंने आपको सारी चीजें बताई कि मगध जो है वो कैसे इतना उत्कर्ष हुआ, मगध का उत्कर्ष कैसे हुआ, मगध में जो है जो भी राजा हुए उन्होंने मगध को कितनी दूरी तक पहुंचाया, कहाँ तक उसको ले गए। ठीक है, तो इन सारी चीजों को मैंने देखा। अब यहाँ पे जो हमने आपको लास्ट में जो बताया था नंद वंश, जिसकी स्थापना किसने की थी, महापद्मनंद ने, या जिसको हम लोग बोलते हैं महानंदनी, उसी के जो नौ भाई थे, नौ पुत्र वगैरह, ठीक है, तो उन्हीं से जो है एक जो लास्ट उनका हुआ वह हुआ जाके धनानंद। तो अब धनानंद जो है उस टाइम में मैंने धनानंद से रिलेटेड भी आपको बताया था ना कि होता क्या है कि भाई धनानंद जो है बहुत ही ज्यादा विलासी हो जाता है, बहुत ही ज्यादा है सारी चीजों को जो है धन का, मतलब कि आप ऐसे समझो धन को व्यय करने लगता है, गलत जगह लगाता है, सारी दासियों से घिरा है, मतलब कि आप ऐसे समझो वह राज्य के लिए सुयोग्य नहीं होता है, वह राज्य को राज्य नहीं समझता है, वह सिर्फ यह समझता है कि राज्य से जितना भी हम कर ले सकते हैं, जितना भी धन हम लोग उससे ले सकते हैं तो ले, फिर उसके बाद उस धन को ज्यादा से ज्यादा हम लुटाएं। तो इसलिए जो है एक प्रजा जो है, प्रजा का ये कर्तव्य बन गया कि भाई अब यहाँ हमारे लिए जो राजा है वह उपयोगी नहीं है, वह हमारे जो प्रजा है उसके लिए सुयोग्य नहीं है। ठीक है, तो इन सारी चीजों को देखते हुए चाणक्य एक उठकर आया उन्हीं में से, ठीक है, जो उस टाइम पे जो है वहां का मंत्री वगैरह भी था और जो है वहां का एक शिक्षक भी था। तो कौटिल्य के नाम से भी हम जानते हैं और विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं। जो चाणक्य हैं उनको हम दो तीन नामों से जानते हैं, कौटिल्य और विष्णुगुप्त, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया कि जो है एक मौर्य परिवार से चंद्रगुप्त नामक नवयुवक को प्रशिक्षण दिया। चंद्रगुप्त ने अपने सेना का अपने आप संगठन किया और 322 बीसी में नंद का तख्ता पलट दिया। तो होता क्या है कि जब यहाँ पे जो है इसका अपमान करता है धनानंद, तो जो चाणक्य होते हैं उनके गुस्सा आती है, मतलब कि वह उसका प्रतिशोध की भावना से कहते हैं कि ठीक है, मैं क्या करूंगा कि भाई जब तक मैं आपका विनाश नहीं कर दूंगा मैं अपनी चोटी में गांठी नहीं लगाऊंगा, ठीक है। तत्पश्चात यह जो है मतलब कि कहीं कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि ये जा रहे होते हैं तो बीच में ही जो है चंद्रगुप्त उनको खेलते हुए मिलता है, तो उसको वो पकड़ लेते हैं, उसको जो है शायद एक हजार कुछ पढ़ दे के जो है वो खरीद लेते हैं। तो इन सारी चीजों को ठीक है, अब क्या रियलिटी है, क्या चीजें हैं, क्या नहीं है, तो वह सारी चीजें तो अभी हम लोगों को नहीं मिल पाई हैं। भाई जब राजा बना चंद्रगुप्त तभी से उसका इतिहास हम लोगों को मालूम पड़ता है, उसके पहले वो क्या था क्या नहीं था, इन सारी चीजों को तुम नहीं देख सकते हैं ना। तो बट जहां से हम लोगों को जो चीजें प्राप्त होती है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या होता है कि चाणक्य ने आखिर में प्रजा के हित के लिए चंद्रगुप्त को चुना। आखिरकार 322 ईसा पूर्व में जो चंद्रगुप्त था उसने इनका तख्ता पलट दिया। तख्ता पलट का मतलब भाई, तख्ता पलट का मतलब आप समझ रहे हो ना, तख्ता पलट दिया इसका मतलब ये हुआ कि उसको जो है गद्दी से उतार दिया, उसकी मृत्यु कर दी, उसको मार दिया, ठीक है। उस समय भारत छोटे छोटे गढ़ों में विभक्त था, जैसा कि हम लोगों ने आपसे डिस्कस किया था, हमने आपको बताया भी था। चाणक्य को मगध के लिए एक नया राजा ढूंढना था जो उस पर राज कर सके, ठीक है। उस समय कुछ ही शासक जातियां थी जिसने शक्य और मौर्यों को प्रभाव ज्यादा था, ठीक है, जिसमें जो है शाक्य और मौर्यों का प्रभाव ज्यादा था। मतलब कि ऐसा नहीं कि शासक नहीं बचे थे, बट जो शासक मेन थे वह तो बचे हुए थे, शाक्य और जो मौर्य थे। चंद्रगुप्त इसी जाति के गढ़ का प्रमुख पुत्र था। चंद्रगुप्त मौर्यों के अंदर वे सभी गुण थे जो एक कुशल राजा और युद्ध में होना चाहिए, जो एक योद्धा में और जो एक कुशल राजा में गुण होने चाहिए वह सभी गुण चंद्रगुप्त मौर्य के अंदर विद्यमान थे। इन्हीं गुणों को देखते हुए चाणक्य ने चंद्रगुप्त को अपना शिष्य बना लिया। मतलब कि जो चंद्रगुप्त था उसको चाणक्य ने अपना शिष्य बना लिया और आखिरकार जो है एक नए राजवंश की स्थापना की जिसका नाम रखा गया मौर्य राजवंश, ठीक है। यहां तक सारी चीजें आपको क्लियर हुई है ना? ओके, अब हम डिस्कस करेंगे चंद्रगुप्त मौर्य 322 से दो सौ अट्ठानवे बीसी तक, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य एक बहुत ही उच्च कोटि का शासक, बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली, बहुत ही ज्यादा कुशल नेतृत्व करता, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। ये प्राचीन भारत के पहले राजा थे जिन्होंने पूरे भारत को एक राज्य के अधीन लाने में सफल हुए। यह जो है प्राचीन भारत के ऐसे पहले राजा थे जिन्होंने पूरे भारत को, संपूर्ण भारत को, ठीक है, तो ये हमारा जो है पूरा मान लो आप ऐसे समझ लो, ठीक है, ये जो है हमारा भारत का नक्शा है, ठीक है।
बिकॉज ये जो है पेन नहीं है, ये माउस से मैं वर्क कर रहा हूँ तो इसलिए यहाँ पे आपके लिए भारत का नक्शा नहीं बना सकता हूँ, बट आप ऐसे ही समझ लो, ठीक है। तो ये जो पूरा संपूर्ण भारत था हमारा, ठीक है, तो इसको जो है पूरे मतलब कि भारत को जो है इकट्ठा करने के लिए, ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, ठीक है, तो भारत को जो है मतलब कि पूरे भारत को जो है एक छत्र छाया में ला दिया, ठीक है। तो आई थिंक शायद ऐसा ही कुछ है, ठीक है, थोड़ा बहुत गड़बड़ हो गया है, बट आप जो है समझ सकते हो क्योंकि ये माउस का काम है, ठीक है। तो ये आप समझो ये पूरा भारत है हमारा, ठीक है। तो मगध हम लोगों को कहाँ पे था, ये पूरा मगध यहाँ पे विद्यमान था ना, ठीक है, इसके आसपास अंग वगैरह सारे राज्य थे। तो यहां से उसने शासन स्टार्ट किया और पूरे भारत में जो है उसने वहां पे सारी चीजों को देख लिया, ठीक है। तो इन सारी चीजों को देखें तो अगर हम लोग डिस्कस करें तो यहाँ पे जो है चंद्रगुप्त ऐसा पहला मौर्य शासक या प्राचीन भारत का ऐसा पहला राजा था जिन्होंने पूरे भारत को एक राज्य के अधीन में लाने में सफल हो गए थे। चंद्रगुप्त मौर्य का जो शासनकाल रहा वह तीन सौ तेईस ईसा पूर्व से दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व तक माना जाता है। इन्होंने लगभग 25 सालों तक शासन किया। अब आप सोचो 25 सालों तक इन्होंने शासन किया और 25 साल में इतना इन्होंने ख्याति प्राप्त कर ली, इतना इन्होंने सारे विजय अभियान किए और पूरे भारत को जो है एक राज्य के अधीन लाकर खड़ा कर दिया। और इस प्रकार उसने शासन को अतः प्राय दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व में हुआ, ठीक है, जो उसके शासन का अंत हुआ वह दो सौ सत्तानवे ईसा पूर्व में हो गया, ठीक है। तो चंद्रगुप्त ने पश्चिमोत्तर भारत को सेल्यूकस की गुलामी से आजाद किया था। बाद में दोनों शासकों ने समझौता कर लिया। इस संधि के फलस्वरूप सेल्यूकस ने अपनी पुत्री जिसको हेलेना नाम था उसको जो है चंद्रगुप्त मौर्य को सौंप दिया, चंद्रगुप्त से विवाह उसका संपन्न करा दिया। इसका उल्लेख एपियानास ने किया है। चंद्रगुप्त के बाद उसके पुत्र बिंदुसार ने साम्राज्य को संभाला। बिंदुसार मौर्य साम्राज्य के सबसे सशक्त राजाओं में से एक था। इसके बाद होता क्या है कि जब सेल्यूकस जो है पश्चिमोत्तर भारत पर जो है आक्रमण करता है तो चंद्रगुप्त क्या करता है भाई, उससे युद्ध करता है। आखिरकार वह उससे प्रसन्न होता है और आपस में मतलब युद्ध में ना किसी की जय होती है ना किसी के पराजय होती है, दोनों में एक संधि हो जाती है। संधि के फलस्वरूप जो है सेल्यूकस जो है बहुत प्रसन्न होता है। वह यह सोचता है कि भाई इससे ज्यादा सुयोग्य हमें और कोई दामाद नहीं मिल सकता है। तो जो उसकी पुत्री थी हेलेना, उसका विवाह यह जो है अपने जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसके साथ कर देता है। अब इसके बाद एक बहुत ही प्रमुख शासक जिसका नाम था बिंदुसार, दो सौ अट्ठानवे से दो सौ तिहत्तर बीसी तक इसने शासन किया, ठीक है। तो देखो मैं जो आपको बताया था ना कि भाई मैं यहाँ पे क्या कंफ्यूज हुआ करता था, मैं क्या सोचता था कि भाई बिंदुसार ने जो है मगध की स्थापना की थी, बट ऐसा नहीं था, बिंबिसार ने मगध की स्थापना की थी। देखो यहाँ पे भी सार है, यहाँ पे भी आगे बी लगा हुआ है ना, तो आई थिंक यही शायद मेरा कंफ्यूजन था कि मैं बिंदुसार और बिंबिसार को भूल जाया करता था, ठीक है। बट ऐसा कुछ नहीं है, अब सारी चीजें क्लियर है। अब आपको मैं कुछ भी यहाँ पे गलत नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि जो मैंने गलत पढ़ा हुआ है भाई मैं आपको क्यों गलत बता दूं, ठीक है। देखो चंद्रगुप्त के बाद अगले मौर्य शासक जो है उनके पुत्र बिंदुसार हुए। बिंदुसार ने लगभग दो सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व से दो सौ बहत्तर ईसा पूर्व तक, ठीक है, दो सौ अट्ठानवे से दो सौ बहत्तर, दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक शासन किया। बिंदुसार को यूनानियों ने आत्मघात, ठीक है, इसको बोला गया अमित्रघात कहा, जिसका अर्थ है शत्रुओं को नाश करने वाला। जो यहाँ पे यूनानी आए उन्होंने बिंदुसार को एक उपाधि दी जिसके अंतर्गत उनको एक नया नाम दिया गया, जिसमें उनको बोला गया अमित्रघात, यानी कि शत्रुओं का नाश करने वाला। बिंदुसार के समय में चाणक्य ने प्रधानमंत्री बनकर और चंद्रगुप्त की तरह बिंदुसार को भी मार्गदर्शन किया। मतलब कि जो आप ऐसे समझो, जो चंद्रगुप्त थे उन्होंने जो है चाणक्य को अपना प्रधानमंत्री बनाया था, तो चंद्रगुप्त के शासनकाल में भी वही प्रधानमंत्री रहे और जो ये बिंदुसार थे उनके भी शासनकाल में जो है प्रधानमंत्री चाणक्य ही रहे। ठीक है, तो जो चाणक्य थे उन्होंने भी इनका जो है मार्गदर्शन किया। बिंदुसार ने मौर्य साम्राज्य का दक्षिण में विस्तार किया। ठीक है, जो दक्षिण में मतलब कि जो हिस्से छूट गए थे उसको जो है इन्होंने पूरा किया बिंदुसार ने, और साम्राज्य का जो है दक्षिण में विस्तार किया। बिंदुसार को पिता का पुत्र और पुत्र का पिता के नाम से जाना जाता है, मतलब कि पिता का पुत्र और पुत्र का पिता, दोनों बात एक ही हो रही है, बट पिता का पुत्र और पुत्र का पिता के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह प्रसिद्ध व पराक्रमी शासक चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र एवं महान राजा अशोक के पिता थे। ठीक है, देखो चंद्रगुप्त मौर्य भी वही शक्तिशाली, अशोक मौर्य भी वही शक्तिशाली। मतलब कि अगर जो मैं बात करूं चंद्रगुप्त मौर्य की, तो अशोक मौर्य से अगर जो इनकी तुलना की जाए, तो अगर जो मान लो एक तरफ चंद्रगुप्त मौर्य को रखा जाए और एक तरफ अशोक मौर्य को रखा जाए, तो I think ऐसा ही होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य का जो है पलड़ा थोड़ा सा कम रह जाए और जो अशोक मौर्य का पलड़ा है वह भारी हो। क्यों? क्योंकि अशोक मौर्य जैसा आज तक पूरे संसार में, पूरे वर्ल्ड में ऐसा कोई शासक नहीं हुआ है जो अशोक मौर्य की तरह चक्रवर्ती बन सके या अशोक मौर्य ही बन सके। ठीक है, अशोक मौर्य के बारे में लोग आगे थोड़ा शॉर्ट डिस्क्रिप्शन जानेंगे, बट अभी के लिए आप इतना समझो कि अशोक मौर्य की तरह आजकल भी कोई नहीं हुआ है, ना आज तक कोई हुआ है। उसकी उपाधि दी गई है भाई, अशोक के जैसा था, अशोक ही नहीं था ना, अशोक के जैसा था, समझ रहे हो ना। तो इन सही चीजों को, यह चंद्रगुप्त और दुर्धरा धनानंद की पुत्री के सनातन थी। देखो देखो जहां पे क्या होता है कि जो एक चंद्रगुप्त था, ठीक है, उसकी एक शादी किससे हुई थी, हेलना से, और हेलना जो है एक धनानंद की पुत्री थी दुर्धरा, उससे भी उसकी शादी हुई। तो जो यहाँ पे बिंदुसार था, ठीक है, उस वो किसका पुत्र था, वह पुत्र था दुर्धरा का, जो धनानंद की पुत्री थी। ठीक है, तो उसका जो है संतान कौन था, चंद्रगुप्त मौर्य, और दुर्धरा की संतान कौन था, बिंदुसार। ठीक है, यह पैदा हुआ, इसके मस्तक पर बिंदु था, इसलिए इसका नाम बिंदुसार पड़ा। मतलब कि जब ये पैदा हुआ बिंदुसार, तो इसके मस्तक पे बिंदु था, इसलिए इनका नाम रख दिया गया बिंदुसार।
अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं सम्राट अशोक, जिसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे। सम्राट अशोक दो सौ अड़सठ से दो सौ बत्तीस बीसी ईसा पूर्व तक। देखो आप एक चीज ध्यान रखना, यहां पे सम्राट क्यों नहीं लगा, यहां पे सम्राट क्यों नहीं लगा, यहीं पे क्यों सम्राट लगा? मतलब कि आप अशोक जी का जहां भी नाम देखोगे वहां पर आप सम्राट पाओगे। सम्राट अशोक, सम्राट अशोक, सम्राट अशोक, चक्रवर्ती सम्राट अशोक, ठीक है। तो इन सारी चीजों का आप ध्यान रखना। अशोक जो है मौर्य साम्राज्य के एक महान राजा थे। इनका नाम भारत के महान राजाओं में से एक है, मतलब कि भारत के महान राजाओं में से एक है। इन्होंने लगभग इकतालीस सालों तक शासन किया। बौद्ध परंपरा के अनुसार जो है अशोक अपने इक्यानवे भाइयों की हत्या करके राजगद्दी पर बैठा था, ठीक है। तो यहाँ पे जो है अशोक अपने भाइयों की हत्या करके गद्दी पर बैठा था, क्योंकि करना भी चाहिए था, क्योंकि जो होता क्या है कि भाई जो हेलेना का पुत्र वगैरह था, ठीक है, क्योंकि बिंबिसार ने भी आई थिंक दो तीन शादियां की, तो जो, जो उससे पुत्र हुआ जाके वह चाहता था कि भाई यह यहाँ पे राजा बने, वह, लेकिन जो जनता चाहती थी या जो बिंदुसार जी चाहते थे वह यही चाहते थे कि भाई अशोक, क्योंकि सारी जो है मतलब कि जो भी एक कुशल शासक के गुण होने चाहिए वह अशोक के अंदर थे, शुरुआत से ही थे। तो इस कारण जो है उसको यहाँ पे अपने भाइयों से युद्ध करना पड़ा, उनको परास्त करना पड़ा। तत्पश्चात जो है अशोक जो है राजगद्दी पर बैठा। अशोक अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद जो है कलिंग पर आक्रमण किया और उसको जीत लिया। उन्होंने क्या किया कि कलिंग पर आक्रमण किया और जो है उन्होंने आठ वर्ष बाद जो उनका राज्याभिषेक हुआ उसके आठ वर्ष बाद ही कलिंग पर आक्रमण कर लिया, जो बिंदुसार ना ही सॉरी हाँ बिंदुसार ने भी जो है उसको नहीं जीत पाए थे और चंद्रगुप्त मौर्य भी जो है कलिंग को नहीं जीत पाए थे। लेकिन जो उनके पुत्र हुए अशोक मौर्य, उन्होंने यह कार्य आखिरकार कर दिखाया, ठीक है। लेकिन इसमें लाखों की संख्या में लोग मरे, जिसे देखकर अशोक का हृदय परिवर्तन हो गया, उसने बौद्ध धर्म ले लिया। मतलब कि एक ऐसा राजा जिसने पूरे संसार में अपनी ख्याति प्राप्त कर ली, सारी मतलब कि आप ऐसे समझो हर कोई शासक उससे कांपता था, लेकिन उसने एक ऐसा युद्ध कर दिया जिससे उसके पूरे जीवन का उद्देश्य ही बदल गया। क्यों? क्योंकि जब कलिंग का आक्रमण हुआ, कलिंग पर उसने चढ़ाई की, तो वहां पे उसने यह देखा कि बहुत से लोग मारे गए हैं, बहुत से लोग मतलब कि आप ऐसे समझो घायल पड़े हुए हैं, बहुत धन हन की हानि हुई है, सारी मतलब कि आप ऐसे समझो उसको ऐसा लगा कि भाई अगर जो ये युद्ध वगैरह हो ही ना, अगर जो या युद्ध वगैरह हो ना तो ऐसी स्थिति ना क्रिएट हो। अब ऐसी स्थिति नहीं क्रिएट होगी तो सारा संसार, सारी प्रजा, सारा राज्य, सारा देश सुख ही सुख से पूरा परिपूर्ण हो जाएगा। तो उसने क्या किया कि एक धर्म की तरफ बढ़ा, तो उसको धर्म दिखा बौद्ध धर्म, क्योंकि उस टाइम पे प्रचलित था, बौद्ध धर्म को उसने अपना लिया। और होता क्या है कि सम्राट अशोक जी ने जितना बौद्ध धर्म के लिए किया, ऐसा नहीं कहना चाहिए कि और लोगों ने नहीं किया, मैं कहता हूँ और लोगों ने भी बहुत कुछ किया, बट अशोक मौर्य जी ने जो है इसके लिए पूरे आत्मसमर्पित होकर ही कार्य किया। ठीक है, अन्य लोगों ने भी बहुत किया, बौद्ध धर्म को बहुत ज्यादा उसका विस्तार किया, बट अशोक जी ने जो अपना एक राजा को करना चाहिए धर्म के प्रति वह उन्होंने किया। ठीक है, और इसके अलावा जो है उन्होंने जो है अपने पुत्र वगैरह को सारी मतलब कि लोगों को भेज करके श्रीलंका, अफगानिस्तान, पश्चिम एशिया, मिस्र तथा यूनान, मतलब कि जो भी पश्चिमोत्तर, उत्तर, पूर्व, दक्षिण, मतलब कि जहां भी आप चारों दिशाओं में उन्होंने भेज दिया अपने शासकों को, सॉरी अपने जो भी उनके सेनापति थे, जो भी उनके मंत्रीगण थे, जो भी उनके अनुयायी थे, सबको भेज दिया कि भाई जाओ आप प्रचार करो, आधाधुंध प्रचार करो, मतलब कि सभी को बौद्ध धर्म, मतलब कि उन्होंने ये नहीं बोला कि आप जल्दबाजी में मतलब कि लोगों को प्रताड़ना देके बौद्ध धर्म में सम्मिलित करो। उन्होंने ये कहा कि लोगों को उपदेश दो, लोगों को बताओ कि यह जो है एक बौद्ध धर्म है, आप इसको अपनाओगे तो ये ये चीजें आपको, आई थिंक आपको ये ये फॉलो करना पड़ेगा। अगर जो लोगों की इच्छा है तो आप आओ, आपका स्वागत है। अगर जो नहीं इच्छा है तो आप जैसे धर्म में जी रहे हो आप उसी धर्म में रहो, कोई दिक्कत नहीं है। बौद्ध धर्म का अर्थ यह नहीं हुआ कि भाई हम आपको जो है, देखो धर्म का मतलब क्या होता है, धारण करना, धर्म इत धारणम, मतलब कि जो धर्म जो जिसको धारण करे, यानी कि जो अच्छाइयों को धारण करे वही धर्म है। ठीक है, तो मतलब कि अब आपके ऊपर है आप किस धर्म को धारण कर रहे हो। लोग आपको नहीं डाइवर्ट कर सकते हैं कि भाई आप जो है इस्लाम धर्म ज्वाइन कर लो या ईसाई धर्म ज्वाइन कर लो। ठीक है, तो उन्होंने जो है इसका प्रचलन कराया। भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक चक्र तथा शेरों की त्रिमूर्ति, वह सारनाथ वाराणसी के बौद्ध स्तूप से ली गई है। जो सारनाथ का बौद्ध स्तूप है वहां से जो हम लोगों का जो एक यहाँ पे राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक चक्र आपने देखा होगा, और जो त्रिमूर्ति जो रचना है शेरों की, ठीक है, तो वह जो है सारनाथ वाराणसी से बौद्ध स्तूप से लिया गया है। जैन अनुश्रुतियों के आधार पर अशोक ने बिंदुसार की इच्छा के विरुद्ध साम्राज्य पर अधिकार किया था। मतलब कि जो जैन की जो यहाँ पे अनुश्रुतियां हैं उन्होंने एक चीज यहाँ पे व्यक्त की कि जो अशोक था उन्होंने अपने पिता बिंदुसार की इच्छा के विरुद्ध जो है साम्राज्य पर अधिकार कर लिया था। भाई होना चाहिए, क्योंकि अब आप सोचो अपने भाइयों से आप युद्ध कर रहे हो, सारी चीजें कर रहे हो, तो इसलिए यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हुई, तो इसलिए इनको बोल दिया कि भाई जैन लोगों ने ये लिख दिया कि भाई यहाँ पे जो है उनके विरुद्ध जो है उन्होंने शासन किया। अब बात करते हैं अशोक का धर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, जितना भी हम लोग अगर जो इंपॉर्टेंट की बात करें तो आप एक बार इसको पढ़ लो। ठीक है, मैं थोड़ी देर के लिए रुका पड़ा हूं, आप इसको पढ़ लो।
ओके, तो आप लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है। देखो, अशोक का धम्म वस्तुतः एक नैतिक संहिता थी। जो अशोक का धम्म था वह एक वस्तुतः नैतिक संहिता थी, जिसका उद्देश्य जो था वह लोगों में प्रेम, नैतिकता, शांति तथा सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना को जगाकर अपने विशाल साम्राज्य में शांति बनाए रखना था। ठीक है, देखो धम्म जो है ये एक धर्म से ही जोड़ा जाता है। मतलब कि जो अशोक ने था, अशोक जी थे, उन्होंने जो है बहुत सी शिलाएं खुदवाई, बहुत से मतलब कि आप समझो कि पत्थरों पे सारी चीजें लिखवाई, ठीक है, अभिलेख खुदवाए, मतलब कि जगह जगह पोस्टर एक तरीके से आप समझो इस टाइम पे आप समझते हो ना प्रमोशन लोग करते हैं, बैनर लगवा लगवाते। तो उस टाइम पे तो ऐसा नहीं था कि बैनर लगवा दें या यूट्यूब पे ऐड चलवा दें कि भैया अशोक का धर्म यहाँ पे पढ़ लो, गूगल पे ऐड चलवा दें, ऐसा कुछ नहीं था। उस टाइम पे क्या था कि भाई आप लोग खुदवाए जा सकते थे, अभिलेख खुदवाओ या पत्थरों पे आप उसको जड़वाओ या एक बना बड़ा सा पत्थर जो है कहीं पे टांग दो या पेड़ों पे आप खुदवा के लिखवा दो, तो लोग उसी से पढ़ते थे। तो इन्होंने जो है मतलब कि अपने जो धम्म थे वे जगह जगह लिखवाए, और जो धम्म का जो शाब्दिक अर्थ निकाला गया, जो एक शाब्दिक अर्थ था कि मतलब कि भाई आप लोगों से प्रेम करो, नैतिकता के साथ रहो, शांति बनाओ, सामाजिक सारी जो समाज में हम लोगों ने जो है आदेश जारी किए हैं उसके लिए आप उत्तरदायी रहो, आप सारी मतलब कि जो समाज की जो भी जैसे चलता है समाज आप उसको फॉलो करो, समझ रहे हो ना। तो इन सारी के जो भावना को जगाकर जो अपने विशाल साम्राज्य को शांति बनाए रखने के लिए प्रेरित करता था वह था अशोक का धम्म। अपने दूसरे स्तंभ लेख में अशोक स्वयं प्रश्न करता है। उसने एक जो एक और स्तंभ लेख लिखवाया उसमें स्वयं वह प्रश्न करता है कि किम चु धम्मे, किम चु धम्मे, और अपने दूसरे तथा सातवें शिलालेख के माध्यम से वह इसका उत्तर भी देता है। मतलब कि वह पूछता है कि भाई ये जो धम्म है ये क्यों है या क्या है, भाई धर्म जो है ये धम्म जो है ये क्या है, किम चु धम्मे। और फिर जो है वह अपने दूसरे और सातवें शिलालेख के माध्यम से इसका उत्तर भी दे देता है कि भाई क्या है। तो अपासनवे बहुकायने दया दाने सचे साचय माधवे साधवे चा। अपासनवे बहुकायने दया दाने सचे साचवे माधवे साधवे चा, अर्थात कम पाप करना, कल्याण करना, दया दान करना, सत्य बोलना, पवित्रता से रहना, स्वभाव में मधुरता तथा साधुता बनाए रखना जैसे तत्व अशोक के धर्म में शामिल है। जो अशोक का धम्म हमारा रहा उसमें उन्होंने बहुत सी चीजें बताई, जो बताया कि अपासिनवे बहुकायने दया दाने सचे साचवे माधवे साधवे चा, अर्थात कम पाप करो, कल्याण करो, दया दान करो, सत्य बोलो, पवित्रता से रहो, स्वभाव में मधुरता तथा साधुता बनाए रखो, जैसे इन्होंने जो है तत्व अशोक के धम्म में शामिल किए गए थे। अब बात करते हैं कि धम्म घोष से पूर्व अशोक कलिंग विजय कर चुका था और संपूर्ण भारत में, मतलब कि जो भारत का नक्शा था वहां पे जो संपूर्ण भारत था हमारा, वहां पे अब किसका शासन रह गया था, वही वहां पे जो है पूरे मतलब कि जो भी शासन था, ठीक है, तो वहां पे किसका शासन हो गया, जो उसके पिता से एक उसको विरासत मिली, ठीक है, और फिर उसको एक इतना बड़ा साम्राज्य मिला तो उसने पूरे जो है साम्राज्य में उस, उसी का डिंडोरा पिट गया। फिर उसने पूरे भारत में तो जो है बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया और इसी के साथ उसने विदेशों में अपने साथी और नयों को भेज दिया, ठीक है। अशोक का मुख्य लक्ष्य अब अपनी प्रजा के विद्रोह की भावना को कम करना, आसपास के राज्यों को आक्रमण से रोकना तथा शांति बनाए रखना था। मतलब कि जो अशोक का एक अब जो मेन उद्देश्य था वह यही था कि पहली बात यह है कि भाई युद्ध होना, और अगर जो युद्ध हो भी तो एक या तो संधि कर लो, या तो लोगों को समझा दो, या तो कुछ भी दान वगैरह करके जो भी चीजें आप कर सकते हो, युद्ध को रोको, मतलब कि जो आप जन धन की हानि हो रही है उसको आप कम से कम रोको। तो इसलिए वहां पे जो है शांति बनाए रखना अनिवार्य था। अब बात करते हैं तो अशोक के बाद जब अशोक की मृत्यु हो गई तो उसके बाद कौन कौन से मौर्य थे, क्या उन्होंने किया, क्या नहीं किया। तो 232 से एक सौ चौरासी बीसी तक जो है यहाँ पे उसके बाद जो है पूरा मौर्य शासनकाल रहा, यहाँ तक इन्होंने शासन किया। 232 बीसी में जो है जब अशोक की मृत्यु हो गई तो अशोक ने कब से कब तक शासन किया था, दो सौ अड़सठ से 232 तक, और 232 में जो है इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो जो मौर्य साम्राज्य था वह दो भागों में विभाजित हो गया। यह जो है सबसे ज्यादा एक जो कष्ट का ही रहा मौर्य साम्राज्य के लिए। ये दो भाग थे, पूर्वी और पश्चिमी। अशोक के पुत्र कुणाल ने पश्चिमी भाग पर शासन किया, जबकि पूर्वी भाग पर अशोक के पोते दशरथ ने शासन किया। और बाद में सम्राती, सलसुक, देवरमन, सतधनवान और अंत में बृहद्रथ ने शासन किया। बृहद्रथ अंतिम मौर्य शासक की पुष्यमित्र शुंग के द्वारा एक सौ चौरासी बीसी में हत्या कर दी गई। पुष्यमित्र शुंग ने बाद में शुंग राजवंश की स्थापना की। इसके बारे में भी हम लोग आगे विस्तार पूर्वक पढ़ेंगे। बट देखो जो मैंने आपको बताया था, अब आप एक क्वेश्चन का आंसर देना कि मगध साम्राज्य की जो पहला स्थापना की, जो पहले राजवंश की स्थापना की, वह किसने की थी? कमेंट में आप आंसर दे देना, मैं यहाँ पे बता देता हूं। बृहदत्त ने की थी। और जो इसका अंतिम शासक था, मतलब कि आप समझो अब यहां से जो है एक अलग नए साम्राज्य की स्थापना होगी। मगध का ऐसा नहीं मगध यहाँ पे चला जाएगा, बट जो एक यहाँ पे जो शुरुआत से चलता हुआ आ रहा था उसका अंतिम शासक भी बृहदत्त ही रहा, ठीक है, जो मैंने आपको बताया भी था।
ठीक है, अब मौर्य वंश की सैन्य व्यवस्था देख लेते हैं, क्योंकि मौर्य वंश की जो सैन्य व्यवस्था थी वह बहुत ही ज्यादा प्रचलित हुई है, बहुत ही ज्यादा पौराणिक थी, बहुत ही ज्यादा प्राचीन रही है। तो देखो मौर्य वंश की सैन्य व्यवस्था छह समितियों में विभक्त थी। जो जो मौर्य वंश की जो यहाँ पे सैन्य व्यवस्था थी वह जो है छह समितियों में विभक्त थी। प्रत्येक समिति में पांच सैन्य विशेषज्ञ होते थे। पैदल सेना, अश्व सेना, गज सेना, रथ सेना तथा नौ सेना की व्यवस्था थी। नौ सेना यहाँ पे नौ मतलब कि समुद्री सेना की भी यहाँ पे जो है, मतलब कि समुद्री सेना का मतलब अब नदी में जो है नौका विहार करके इन सारी चीजों को, ठीक है। प्रबंध का सर्वोच्च अधिकारी जो होता था वह अंतपाल कहलाता था, ठीक है। जो यहाँ पे इस सारी प्रबंधों का जो सर्वोच्च अधिकारी होता था उसको बोलते थे अंतपाल। और मैगस्थनीज के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में छह लाख पैदल और पांच लाख सॉरी पचास हजार अश्वारोही और नौ हजार हाथी तथा आठ सौ रथ थे, ठीक है। इस गिनती को थोड़ा सा एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। मेगस्थनीज के अनुसार, जिसने मेगस्थनीज ने कौन सी बुक लिखी थी, इंडिका, ठीक है। तो इंडिका में उसने यह लिखा कि भाई चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में छह लाख पैदल, पचास हजार अश्वारोही, नौ हजार हाथी तथा आठ सौ रथ थे, ठीक है। तो इन सारी बातों से आपको क्या डिस्कशन लगता है यह आप बता दीजिएगा। अब बात करते हैं प्रांतीय प्रशासन की। तो इनका प्रांतीय प्रशासन कैसा था, क्योंकि इतना बड़ा साम्राज्य था उसको अकेले तो नहीं संभाला जा सकता है, यानी कि कोई ना कोई व्यवस्था रही होगी। जैसे प्रेजेंट टाइम में जो हम लोगों की त्रिस्तरीय सदन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे तीन सरकारें एक तरीके से कह सकते हो, केंद्र, राज्य और विधानसभा, विधान परिषद वगैरह, ठीक है। तो इन सारी चीजों को देखते हुए उस टाइम पे प्रांतीय शासन कैसा था, हमारा प्रांतीय प्रशासन कैसा था। देखो चंद्रगुप्त मौर्य ने शासन संचालन को सुचारू रूप से चलाने के लिए चार प्रांतों में विभक्त कर दिया। जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन्होंने शासन को चलाने के लिए यहाँ पे चार प्रांतों में विभक्त कर दिया, ठीक है। और ये जो प्रांत थे ये इनको क्या कहा जाता था, इन प्रांतों को चक्र कहा जाता था, ठीक है। इन प्रांतों को जो बोला जाता था, इन प्रांतों को कहा जाता था चक्र। तो यहाँ पे चार प्रांत उन्होंने डिवाइड कर दिए। इन प्रांतों का शासन सम्राट के प्रतिनिधि द्वारा संचालित होता था, मतलब कि जो शासक था उसको जो है, मतलब कि जो चंद्रगुप्त मौर्य थे वह जो है अपने प्रतिनिधि के तौर पे उनको सौंप देते थे कि भाई यहाँ का शासन आप संभालो, यहाँ का शासन आप संभालो। सम्राट अशोक के काल में प्रांतों की संख्या पांच हो गई। मतलब कि जो अशोक थे उन्होंने क्या कहा कि पिताजी, सॉरी जो बाबा थे उनके, क्योंकि अशोक के जो पिता थे वह थे बिंदुसार, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि देखो भाई बाबा जी के हम यहाँ पे अनुसार चलेंगे, बट एक यहाँ पे हमको और बढ़ाना पड़ रहा है, तो हम इनकी कुल संख्या कर देंगे पांच। तो पहले थी चार, अब हो गई जाके कितनी, पांच। देखो पहला था प्राची मध्य प्रदेश पाटलिपुत्र, उत्तरा तक्षशिला, दक्षिणापथ स्वर्णगिरी, अवंती राष्ट्र उज्जैनी और कलिंग तौसाली। तो इनकी राजधानी वगैरह लिखी हुई है। और यह यहाँ पे पांच जो है प्रांत यहाँ पे बन गए। प्रांतों को चक्रों को, अर्थात प्रांत जिसको हम लोग चक्र कहते थे, का प्रशासन राजवंशी कुमार आर्य पुत्र नामक पदाधिकारियों द्वारा होता था। कुमार भाष्य की सहायता के लिए प्रत्येक प्रांत में महापात्र नामक अधिकारी होते थे, महापात्र वहां पे घोषित कर दिए जाते थे। शीर्ष पर साम्राज्य का केंद्रीय प्रभाग, तत्पश्चात आहार विषय में विभक्त होता। ग्राम प्रशासन की निम्न इकाई था। सौ ग्राम के समूह को संग्रहण कहा जाता था। मतलब कि जो यहाँ पे सौ जो गांव हुआ करते थे इनको क्या बोला जाता था, इनको बोला जाता था संग्रहण, ठीक है। और आहार विषयपति के अधीन होता था। जिले के प्रशासनिक अधिकारी स्थानिक थे और गोप दस गांव की व्यवस्था करता था। मतलब कि यहाँ पे जो है एक तरीके से उस टाइम पे भी जो है विधान परिषद ही लागू कर दी गई, ठीक है। तो इन सारी चीजों को देखते हुए क्या बोला गया कि भाई प्रांतों को चक्र बोल दिया गया और हर एक को यहाँ पे सपोर्ट करने के लिए महापात्र नामक अधिकारी दे दिए गए। अब बात करते हैं कि नगर प्रशासन कैसा था। भाई प्रांत प्रशासन तो हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, अब नगर प्रशासन हम लोग देखते हैं। देखो मैगस्थनीज के अनुसार मौर्य प्रशासन जो शासन था उसकी नगरीय प्रशासन छह समिति में विभक्त था। ये छह समितियां इस प्रकार थी। जो मैगस्थनीज ने यहाँ पे विवरण किया वह ये बताया कि यहाँ पे छह समिति, भाई छह समिति इस प्रकार थी। प्रथम समिति थी वह उद्योग शिल्प का निरीक्षण करता था, मतलब कि जो प्रथम समिति थी वह उद्योग और शिल्पों का निरीक्षण करता था। और जो द्वितीय समिति थी वह विदेशियों की देखरेख करता था, मतलब कि विदेशियों से कौन कौन आया, क्या किया क्या नहीं किया, ठीक है। तो मतलब कि इस टाइम पे जो जो विभाग है हम लोगों के, फॉरेन मिनिस्टर वगैरह जो भी हम लोगों के बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो तृतीय समिति थी वह जनगणना थी कि भाई जनगणना भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी कि भाई जनगणना करना इतना ज़रूरी था कि भाई लोग आ, कैसे क्या हैं और हम लोगों को कितना राजकोष निकालना है, क्या चीज़ें हैं। चतुर्थ समिति की अगर जो बात करें तो व्यापार और वाणिज्य की व्यवस्था की जाती थी। और पंचम समिति जो है विक्रय की व्यवस्था करता था, उसका निरीक्षण करता था। जो आखिरी समिति थी वह थी बिक्री कर व्यवस्था, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि पतन के इसके कारण क्या थे, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भाई यहाँ पे जो है पतन के इनके कारण क्या हुए। इतना बड़ा साम्राज्य, इतना बड़ा राज्य और इसका जो है एकदम से पतन हो जाता है, तो इसके क्या कारण थे? अयोग्य एवं निर्बल उत्तराधिकारी। जो पतन इन लोगों का होता है उसके कारण अयोग्य एवं निर्बल उत्तराधिकारी होते थे। क्योंकि देखो अब यहाँ पे क्यों इसका पतन होता है, क्योंकि यहाँ पे जो है अयोग्य सारे राजा हो जाते थे, जो शासक हुए वह अयोग्य हो गए और निर्बल उत्तराधिकारी हो गए, क्योंकि उनको इतना सारा शासन मिला। फिर बात करते हैं प्रशासन का अत्यधिक केंद्रीकरण, और जो यहाँ पे प्रशासन जो है बहुत भागों में बिट गया था तो इनको संभालना मुश्किल हो गया था। राष्ट्रीय चेतना का भाव हो गया, हो गया था, लोगों में उतनी जागरूकता नहीं रह गई थी, ज्यादातर लोग जो है बौद्ध धर्म का पालन करने लगे थे।
फिर उसके बाद आर्थिक एवं सांस्कृतिक जो है अनसम, जो है असमानताएं आ गई थी। फिर बात करते हैं तो प्रांतीय शासकों के अत्याचार हो गए। तो मतलब कि अब समझो जो केंद्र का जो बैठा हुआ था वह एक अलग का था, और जो यहाँ पे प्रांतों में जो यहाँ पे डिवाइड थे तो प्रांतों में अपना अपना वहाँ पे उन लोगों ने राज्य स्थापित कर लिया। करों की अधिकता हो गई थी और अशोक की दमनीति यहाँ पे भी एक जो है प्रमुख कारण बना। और अमात्यों के अत्याचार हो गए, मतलब कि अमात्य लोग जो है अपने आप को राजा ही मानने लगे थे, और अशोक की धम्मनीति यहाँ पे एक प्रमुख कारण बन गई। ठीक है, तो इससे रिलेटेड कुछ हमारे क्वेश्चंस हैं। निम्नलिखित में से किसकी तुलना जो है मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र यहाँ पे जो है उसकी तुलना जो है मैकियावेली के प्रिंस के साथ की जाती है, जो उसकी रचना है। वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी थी? तो अशोक ने यहाँ पे सुसीम की हत्या कर दी थी। कलिंग विजय के उपरांत जो है अशोक महान ने निम्नलिखित में से किस धर्म की धर्म को अंगीकार किया था? तो बौद्ध धर्म को अंगीकार किया था। तो इन सारी बातों को हम लोग जो है डिस्कस कर चुके हैं। I think आपको जो है आज का यह lecture जो है बहुत ही सही तरीके से समझ में आया होगा। ठीक है, तो एक और लास्ट में यहाँ पे अगर जो आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो। ठीक है, और चैनल को भी शेयर करो ताकि हम लोग आपके लिए और ऐसे वीडियोस लाते रहें, आपके और लेक्चर्स यहाँ पे हम लोग बना रहे हैं। तो प्लीज़ आप जाकर के सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करते रहिएगा। और हमारे जो कोड है STUDYIAS, आप अगर जो UNACADEMY को सब्सक्राइब करते हो तो आप उसके लिए प्लस के लिए STUDYIAS कोड को ज़रूर यूज़ करो। तो आज के लिए धन्यवाद, हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर में।